नमस्का दोस्तों स्वागत है एक नए वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में लेकर आया हूँ एक बेहतरीन टिफ्स आईफोन इज़र की लिए दोस्तों अगर आपका आइफोन लाइक कर रहा है जो की अभी रिसेंटली में बहुत सारे आइफोन इज़र का एजना है कि आइसे की PUBG या Callout Duty या Free Fire ऐसे गेम्स खेलते हैं तो उनके iPhone लाइक करते हैं यानि की हैंगी की समस्या आती है क्या होता है कभी कभी स्क्रीन होता है और जब आप टैच करते हो या फिर टैप करते हो तो कुछ भी नहीं होता है स्क्रीन पे ओके तो ऐसी समस्या लगतार आ रही है तो उन iPhone users के लिए मैंने वीडियो बनाया है उनके recommendation पे तो आप देख सकते हैं मेरे पास जो set है यह iPhone का SE और इसमें 2GB RAM मिल जाता है और इसमें मैंने एक Free Fire गेम चलाने की कोशिश की थी जो की बहुत assembly run होता है लेकिन एक PUBG भी डाउनलोड कर लिया था इसके साथ ही मेरे iPhone में ancestral hanging की समस्या शुरू हो गई तो दोस्तों देख सकते हैं कि मैंने बहुत सारे application install कर रखे हैं देख सकते हैं यहां पे भी shopping कैं applications है यहां पे भी जो बहुत सारे utilities हैं तो यह मैंने application install कर रखे हैं और यहां पे WhatsApp भी चलाता हूँ तो इस वज़र से कभ़भी क्या होता है कि य lifes iPhone अब आप में से बहुत सारे ऐसे लोग होंगे, जो ऐसा नहीं करते हैं, कि यहाँ पे डबल टैप किया, और इस आप को रिमॉफ करें, जो रणिंग में हैं, तो उएसा नहीं करते हैं, मतलब आप ड़ी लोग आप को रणिंग कंडिशन में ही छोड़ देते हैं, तो उनके ऐसा नहीं है कि आपके astron की कंई से होता है या फिर आपके clock speed की कंई से होता है या फिर आपका chipset खराब है या फिर आपने update किया है इस वज़स ऐसा हो रहा ऐसा नहीं है आप अपने iPhone को ज्याधा running application मत चोड़िये तो क्या यही option है कि आप हमेशा क्या करोगे कि एक application को यहां से on करोगे फिर दूसरे को on करोगे फिर तीसरे को on करोगे और बार बार जा करके ऐसे ऐसे close करोगे नहीं दोस्तो जब आप iPhone को restart करते हो जैसे कि यहां पे आपने click कर दिया power button को और इसके बाद यहां पे power off कर देते हो और इसके बाद power on करते हो तो जितने भी application होते हैं जो running condition में होते हैं वो बंद हो जाते हैं यानि कि वो खतम हो जाते हैं उसका task end हो जाता है कि android में तो हर company के तरफ से एक system icon दिया जाता है जिसके दोरा आप boost कर सकते हो इसमें कैसे करोगे तो दोस्तों क्या करना है आपको कि यह जो power button है इसको प्रेस करके ऐसे रखना है तो मैं यहां पे प्रेस करके रखता हूँ अब आपके सामने कुछ ऐसा screen आ जाएगा और यहां पे slide करोगे तो बंद हो जाएगा लेकिन आपको power off तो करना नहीं है बस नॉर्मली आपको boost करना है अब आपको क्या करना है कि यह जो home button होता है इसको आपको प्रेस करके रखना है ठीक है और प्रेस करके जब तक रखना है जब तक यह हट नहीं जाता याद रखो जितना ज़्यादा जंग फाइल होगा उतना ही समय लगेगा हो सकता है 10 सेकेंड 20 सेकेंड 30 सेकेंड किसी किसी का तो एक मिनट भी लग जाता है अब दोस्तों यहाँ पे नॉर्मली मैं पासवार डाल देता हूँ और अब जो मेरा आइफोन चलेगा वो पहले के सेर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और साथ में बेल नोटिफिकेशन की आइकन को दबाना तो चलिए मिलते हैं अपने अगली वीडियो में एक नई टिप के साथ तब तक के लिए बाई बाई